नमस्कार, स्वागत है आप सभी का UPSSSC ANM 9212 भर्ती में 8831 एएनएम बहनों की ज्वाइनिंग को लेकर के अभी तक आयोग से आपकी रिजल्ट की फाइल परिवार कल्याण विभाग को नहीं भेजी गई है। जैसा कि 23 सितंबर को धरना दिया गया था, उस दिन भी आश्वासन मिला है कि 30 सितंबर तक फाइल भेज देंगे और इसी तरह से 27 सितंबर को deputy CM Shri Brajesh Pathak sir के लखनऊ आवास पर उनसे कुछ बहनें मुलाकात की, उनको ज्ञापन दिया गया। वहाँ से भी सर ने तुरंत जो है अपने निजी सचिव को निर्देश दिया था कि तुरंत जो है आयोग से अधिकारियों से बात करके इनकी ज्वाइनिंग की जो प्रोसेस उसमें जो भी दिक्कतें आ रही हैं उसको पता करिए। लेकिन इन सब के बावजूद अभी तक जो है आयोग से कोई भी कंफर्म अपडेट ऐसी प्राप्त नहीं हो सकी है कि जिसमें ये बताया गया हो या फिर ये जानकारी प्राप्त हुई हो कि आपका जो रिजल्ट है वो कल तक भेज दिया जाएगा। कल के बाद फिर दो दिन आप छोड़ दीजिए, उसके बाद सीधे फिर मंडे से। आगे कुछ आवश्यक सूचना है, वीडियो को आप सभी प्लीज़ लाइक ज़रूर कर दिया करें, आप सभी लाइक कर दिया करें, साथ ही साथ शेयर कर दिया करें ताकि सभी तक जो है सही जानकारी और जो भी आवश्यक सूचना हो पहुंचती रहे। चार अक्टूबर को माननीय मुख्यमंत्री योगी जी गोरखपुर में रहेंगे, नवरात्र पूजा कार्यक्रम गोरखपुर मंदिर में रहेंगे। वहाँ पर जो भी बहनें मिलना चाहते हो तो आपको पहले से प्रयास करना होगा उनसे मिलने के लिए किस प्रकार से वहाँ पे मिला जा सकता है। और जो लोग भी वहाँ पर सक्षम हो, पहले कभी गए हों, मिले हों, तो उस प्रकार से वहाँ पर सहयोग कर सकते हैं उन बहनों को कि किस प्रकार से मुख्यमंत्री जी से थोड़ा सा समय उनसे मिल जाए अगर बात करने के लिए, और ज्वाइनिंग को लेकर के उनकी तरफ से निर्देश भर हो जाए तो फिर आपकी ज्वाइनिंग में बिल्कुल भी समय नहीं लगना है। बाकी UPSSSC आयोग की कोई भी भर्ती हो, आप देखेंगे समय जितना एक्सपेक्टेड होता है उससे कहीं ज़्यादा समय लग जाता है। एक रिजल्ट आना था, कई दिनों से वेट किया जा रहा है, लेकिन वो रिजल्ट भी मुश्किल है। एक रिजल्ट मान लीजिए कल वो दे दिए थे, जो कि उनके स्टाफ के लिए भर्ती है, छिहत्तर पदों के लिए छोटी सी भर्ती है बिल्कुल, जिसमें से इक्कीस जो पद हैं उनके स्टाफ के लिए हैं, इक्कीस जो पद हैं यूडीए एलडीए के, बाकी पैंतालीस जो पद हैं वो पूर्ति निरीक्षक की हैं। तो आयोग के द्वारा जो है भर्तियों में समय बहुत ज़्यादा ले लिया जाता है और आपके भर्ती में केवल जो है रिजल्ट या तो प्रोविजनल की डीबी करानी हो तो ठीक, नहीं करानी है, जब रिजल्ट ही आपको पूरा भेजना है परिवार कल्याण विभाग को तो कम से कम आप रिजल्ट भेज देते हैं, उसके बाद फिर हम लोग परिवार कल्याण विभाग में जाकर के बात करते हैं, वहाँ पर निदेशक सर से, फिर वहाँ पर अधिकारियों से बात करते हैं कि ज्वाइनिंग के लिए, और वहाँ पर फाइल जाने के बाद फिर वहाँ से देरी होगी नहीं, वहाँ से फिर तुरंत जो है आप सभी की प्रोसेस स्टार्ट हो जाएगी। दो चार दिन के अंदर अंदर ऑफिशियल नोटिस आ जाएंगे। केवल आयोग से रिजल्ट एक बार विभाग को भेज दें। सबसे पहले जो भी कुशीनगर और गोरखपुर की एएनएम बहनें हो, सिलेक्टेड एएनएम बहनें हो, आप सभी के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण सूचना है, या फिर जो आसपास के ज़िले की ऐसी एएनएम बहनें जो इन ज़िलों में जा सकती हैं। Deputy CM Shri Brajesh Pathak sir का कार्यक्रम आज आज तो मुलाकात उनसे हो नहीं पाएगी कुशीनगर में, कल ही मुलाकात हो पाएगी। तो कल के लिए ही आप सभी को प्लानिंग करनी होगी कि कल उनसे आपको पूरे यहाँ पर जो कार्यक्रम है आपको यहाँ पर मिल जाएंगे, किस प्रकार से कहाँ पर जाने वाले हैं, और इसी तरह से गोरखपुर का भी कार्यक्रम आपको दिखाने वाले हैं।
इसके पहले देवरिया ज़िले में आज थे। देवरिया ज़िले में भी कुछ बहनें हमारे पास जानकारी मिली है, कुछ बहनें गई थी मिलने के लिए, लेकिन मुलाकात हो नहीं पाई है। और ये मत सोचिए आप कि अभी सत्ताईस तारीख को मिला ही गया था तो फिर अभी आज उनतीस, मतलब दो दिन के बाद, ऐसा मत सोचा करिए। जो बहनें गई थी वो गई थी, अपना हर जगह से हर स्तर से प्रयास होता रहे। उनको बार बार उनको रिमाइंड कराएं कि श्रीमान जी आपने उस दिन कहा था लेकिन अभी तक जो है कार्रवाई आगे बढ़ी नहीं। तो बार बार चीज़ें कहने से वो भी सोचते हैं कि ये लोग बहुत परेशान हैं, तो फिर वहाँ पर डायरेक्टली भी वो बात कर सकते हैं। अभी तो उन्होंने अपने निजी सचिव के माध्यम से कहा था। तो यहाँ पर आप सभी देख सकते हैं उनतीस सितंबर 2022 से 30 सितंबर 2022 कुशीनगर का भ्रमण कार्यक्रम है। तो अभी तो आज उनतीस तारीख को सर्किट हाउस कुशीनगर में पहुंचेंगे माननीय उप मुख्यमंत्री जी साया आठ बजे। तो आज का कोई मतलब नहीं है, कल का देख लीजिए, कल का कार्यक्रम। सबसे पहले जो पहला कार्यक्रम उनका है, उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा चलाई जा रही योजनाओं की प्रगति के संबंध में समीक्षा बैठक। कहाँ पर होगा? कलेक्ट्रेट सभागार, प्रातः आठ बजे। पहला कार्यक्रम तो ये हो गया। दूसरा कार्यक्रम यहाँ पर देखेंगे, हेल्थ एटीएम का उद्घाटन। ये कहाँ पर है? मेडिकल कॉलेज का निरीक्षण, समय नौ पैंतीस पर। तो थोड़ा सा इसके बारे में जानकारी आप लोग कर लीजिएगा। और तीसरा कार्यक्रम अगर आप देखेंगे, जनपद कुशीनगर में सरकार द्वारा चलाई जा रही जन कल्याणकारी योजनाओं और विकास कार्यों की प्रगति का स्थलीय निरीक्षण। अमृत सरोवर पंचायत भवन मनरेगा पार्क का निरीक्षण व चौपाल का आयोजन। प्राथमिक विद्यालय कुसुमी का निरीक्षण। कार्यक्रम स्थल ग्राम कुसुमी, विकास खंड रामकोला। तो रामकोला कुसुमी विकास खंड की जो भी एएनएम बहनें हो, इसको आप ध्यान से देख लीजिए। यहाँ पर जो है डिप्टी सीएम सर से मुलाकात हो सकती है। और चौथा कार्यक्रम यहाँ पर देखेंगे कप्तानगंज में है गौशाला का निरीक्षण, समय बारह बजे, कल दोपहर को बारह बजे। तो जो कप्तानगंज की एएनएम बहनें हो, आप यहाँ पर मिलने का प्रयास कर सकते हो। दो तीन जगह का हम लोग करेंगे ना कोशिश, तो कहीं ना कहीं मुलाकात तो होगी ही होगी। तो जो नज़दीक आपके पड़े आप वहाँ पे पहुँच करके बाकी बहनों से बात करके आप कमेंट में यहीं पर आप बात कर लीजिएगा आपस में। आप चाहे तो आप नंबर भी शेयर कर सकते हैं, जैसे भी आप लोग, या फिर आपस में कांटेक्ट करके कुशीनगर की जो भी बहनें हैं या फिर आसपास की जो भी बहनें हैं यहाँ पर आप सहयोग कर सकती हैं, साथ में जा सकते हैं, तो यहाँ पर आप लोग ज़रूर बात कर लीजिएगा। तो ये तो हो गया कुशीनगर का पूरा कार्यक्रम, ठीक है। इसके बाद गोरखपुर का देख लीजिए, ये कल के लिए ही पूरा। आज देवरिया में थे डिप्टी सीएम। इसके बाद देखिए कल कुशीनगर में रहेंगे और कल कुशीनगर को ही, जैसे आज देवरिया में है और शाम को कुशीनगर पहुंचेंगे आठ बजे, इसी तरह से कल कुशीनगर में रहेंगे और वहाँ से तीस सितंबर को यहाँ पर देख सकते हैं शाम सवा आठ बजे गोरखपुर आ जाएंगे। मतलब कल जो है शाम को सवा आठ बजे फिर गोरखपुर आ जाएंगे कुशीनगर से। सर्किट हाउस में, जैसे कुशीनगर में सर्किट हाउस में, वैसे ही गोरखपुर में सर्किट हाउस में रात्रि विश्राम के बाद अगले दिन एक अक्टूबर को, मतलब परसों के लिए, सबसे पहले सुबह सात बज के दस मिनट पर सुबह सात बज के दस मिनट पर गोरखनाथ मंदिर में दर्शन पूजन करेंगे। तो यहाँ पर भी डिप्टी सीएम सर से मुलाकात का एक अवसर मिल सकता है। कोशिश, जो भी बहनें कोशिश करना चाहें मंदिर के आसपास आप कहीं रहने वाले हो तो वहाँ पे आप पहुँच करके। इसके बाद देखेंगे सुबह आठ बजे से जिले में संचालित जन कल्याणकारी योजनाओं व विकास कार्यों की प्रगति का स्थलीय निरीक्षण करेंगे। दोपहर एक बजे भाजपा कार्यालय में जनप्रतिनिधियों एवं भाजपा पदाधिकारियों के साथ बैठक करने के बाद दोपहर तीन बजे से गोरखपुर मंडल के विकास कार्यों की समीक्षा करेंगे। इसके बाद शाम को जो है लखनऊ के लिए प्रस्थान कर जाएंगे। तीन जिलों का दौरा यहाँ पर है, देवरिया, कुशीनगर और गोरखपुर। तो गोरखपुर का पूरा कार्यक्रम यहाँ पे देख लीजिए। जो भी गोरखपुर की बहनें हैं, अगर आप यहाँ पर मिल सकते हैं तो ज़रूर प्रयास करिए। आप ये मत सोचिए कि सत्ताईस तारीख को मिला ही गया था, कल पुनः मिलिए। जो कुशीनगर की बहनें हैं, गोरखपुर की जो बहनें हैं, परसों आप मिलने का प्रयास करिए। और ज्ञापन आप सभी के पास होगा, अगर ज्ञापन में कोई भी दिक्कत है तो आप हमें व्हाट्सअप कर सकते हैं, मैं आपको ज्ञापन भेज दूंगा। तो ज्ञापन आपको ज़रूर दे देना है डिप्टी सीएम सर वाला। उसमें जितने भी बहनें जाएँ, सभी बहनें उस ज्ञापन पत्र पर सिग्नेचर आप नीचे कर दीजिएगा। और संक्षेप में केवल आधा एक मिनट का, और जब भी जैसे समय हो ना उनका आने का, जहाँ पर भी शेड्यूल अभी देखा आपने, चाहे कुशीनगर की बहनें हो या फिर गोरखपुर की, तो एक बार समय से थोड़ा सा पहले आप पहुँच जाएँ। वहाँ पर जो कोई लोकल जनप्रतिनिधि हो, जैसे लोकल, जैसे वहाँ के आपके स्थानीय विधायक होंगे उनके माध्यम से, स्थानीय सांसद हो उनके माध्यम से, या कोई भाजपा के कोई वहाँ पर अध्यक्ष हो, कोई मंडल अध्यक्ष हो उनके माध्यम से, मतलब स्थानीय जो पदाधिकारी हैं, जो बीजेपी के हों या फिर सरकार में हो, उनके माध्यम से आप मुलाकात कर पाएंगे। डायरेक्टली आप जाएंगे तो वहाँ पे पुलिस प्रशासन आपको मिलने नहीं देंगे। इस चीज़ का थोड़ा सा विशेष ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो ये हो गई महत्वपूर्ण सूचना। जो भी जैसी भी अपडेट होगी आप सभी हमसे ज़रूर शेयर करें। साथ ही साथ इस वीडियो को आप लोग लाइक शेयर कर दीजिएगा।